दोस्तो जब बात नेचरल ब्यूटी की आती है तो आपके माइंड में सबसे पहले इंडोनेसिया, मैक्सिको और स्विट्जर लैंड जैसे देशों की एक खूबसूरसी तस्वीर सामने आती होगी लेकिन अगर मैं आपसे कहूँ कि हमारे इंडिया में ऐसी ऐसी अल्ट्रा प्यूरिफल जगहें मौजूद हैं जिना देखने के बाद आपको बाकी के सारे देशों की ब्यूटी फीकी लगने लगेगी तो कैसा लगेगा आपको तो आएए चलिए दोस्तो अब हम चलते हैं भ 500 फीट की उचाई पर लोकेटिड है यहां घूमने पर आपको लगेगा कि आप स्वर्ग में घूम रहे हो नमबर 9 पर आती है मेगालिया की उमंगोट रिवर दोस्तो ये नदी अपने आप में एक बहुत बड़ा अजूबा है ये नदी अपनी खूबसूरती और बेहत पानी के लिए पूरी दुनिया में फेमस है इस नदी के क्रिस्टल क्लियर पानी के कारण इसके आसपास का नजारा बेहत ही खूबसूरत लगता है इस नदी के ऊपर चलने वाली नाव ऐसे लगती है जैसे कि वह काच के उपर तैर रही हो नमबर 8 पर आता है मुननार जो कि केरल राज्य का एक बेहद ही खूबसूरत टाउन है इस जगा पर आपको तरह तरह के वाटरफॉल्स, माउंटेंस और फॉरेस्ट भी देखने को मिलेंगे ये जगा इंडिया के वन अफ दा मोस्ट अट्राक्टिव टूरिस्ट प्लेसिज में आती है इस जगा को घूमने के बाद आपको पता चलेगा कि इंडिया आज भी कितना ज़्यादा खूबसूरत है नमबर साथ पर आती है वैली ओफ फ्लावर्स यानि फूलों की घाटी दोस्तों ये वैली उत्राखंड में लोकेटेड है यहाँ पर आपको अलगलग परकार के बेहत सुन्दर फूल देखने को मिलेंगी जो आपने यहाँ से पहले कहीं नहीं देखे होंगे और यहाँ आपको तरा-तरा के जिव-जन्तू भी देखने को मिलेंगी और इन सब को मिला कर इस घाटी का जो स्वरूब बनता है वो अपने आप में बहुत ज्यादा प्यूटिफुल और मैजिकल होता है नमबर च्छै पर आती है डल लेक जो की स्रीनगर में फ्लो करती है और ये कस्मीर की बेहत फेमस और अट्रैक्टिब जील है यह लेक तीन दिसाओं से पहाड़ियों से घिरी हुई है इस जील का नजारा आपको स्वर्ग में होने का एहसास कराता है जिस वज़े से यहाँ पर अनगिनत लोग घूमने आते ही रहते हैं इस वैली में आपको अनेक परकार के खूबसूरत फूल, जरने और घास के खूबसूरत मैदान देखने को मिलेंगे और ये वैली चारों तरफ से हिमालियन माउंटेन से घिरी हुई है जिस वज़े से यहाँ का नजारा किसी को भी अपनी और अट्रैक्ट कर लेता है एक जगा अपने आप में बहुत सुन्दर और मैजिकल है दोस्तो इस जगा का नाम कौन नहीं जानता यहाँ पर बहुत ज़्यादा बारिस होती है जिस वज़े से यहाँ की हरयाली और नेचरल ब्यूटी कभी खत्म नहीं होती यह जगा मेगाले स्टेट में लोकेटिड है यहाँ पर आपको वाटरफॉल्स के साथ प्यूटिफुल रैंबोज भी देखने को मिलेंगे जो नजारा किसी स्वर्ग से कम नहीं होता नमबर दो पर आता है सिलॉंग जो कि इंडिया के Most Beautiful Hill Stations में से एक है इस जगा के बारे में आप जितना ज़्यादा जानोगे आपकी Curiosity उतनी ही ज़्यादा बढ़ती जाएगी क्योंकि यहाँ पर एक से बढ़कर एक खूबसूरत जगहें मौजूद है जिस वज़ा से किसी का भी इसे एक बार में देखने से मन ही नहीं भड़ता और यहाँ पर घूमने जाने वाला इंसान कभी भी यह नहीं चाहता कि वो यहाँ से कहीं और जाए दोस्तों इंडिया के One of the Most Beautiful Places की लिस्ट में सबसे पहले नंबर पर आती है कस्मीर वैली यहाँ का Peaceful वातावरण और Magical View प्रतेक इंसान को Crazy बना देता है तो दोस्तों यह थी इंडिया की The सबसे Beautiful और Attractive जग हैं आपको इनमें से कौन सी जगा सबसे ज़्यादा Attractive लगी? Comment your answer and thanks for watching the video